हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूं Naveen Mishra. मैं अपने यूट्यूब चैनल पर ignou के BCA और MCA के क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करता हूं। इसी सीरीज़ में मैं आज BCA का june 2023 का Cplusplus का question paper solve करने जा रहा हूं। इसका सब्जेक्ट कोड है BCS031। इस question paper में पांच क्वेश्चंस होते हैं। मैं Q1 and Q2 questions के आंसर्स प्रोवाइड करूंगा इस video में। video में जाने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोस को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, लाइक करें, कमेंट करें। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट्स में मुझे डाउट डाल सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट्स के answer as soon as possible देने की। तो अब चलते हैं हम अपने video की तरफ। june 2031 का question paper. तो june 2031 का question paper आपका ये था, ठीक है जी। उसमें उसने ये june 2023 BCS 031 question paper था। ये question paper बड़ा लेंथी होता है। Almost all the concepts in Cplusplus जो भी हैं वो सारे इसमें बोल, बोल देता है आपको आंसर करने को। फर्स्ट क्वेश्चन कंपलसरी है, फर्स्ट के A to H questions compulsory हैं, आप इसको मिस नहीं कर सकते। फॉलोड बाय 2 3 4 5, इनमें से कोई एक छोड़ सकते हो आप, बाकी करना होता है। 2 3 4 5 में से कोई एक आप छोड़ सकते हो, बाकी करने होते हैं, ठीक है ना। तो हम शुरू करते हैं। इस video में मैं 1 और 2 क्वेश्चंस को सॉल्व करूंगा। तो पहला क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन था हमारा virtual function क्या होता है, इसका यूज़ क्या है और इसका एग्जाम्पल क्या है। तो वर्चुअल फंक्शंस क्या होते हैं, हम चलते हैं अपनी पीपीटी की तरफ। ओके, तो ये हमारी एक्सप्लेनेशन है, स्लाइड शो शुरू कर लें। तो वर्चुअल फंक्शंस होते क्या हैं? वर्चुअल फंक्शंस जो होते हैं ये रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म का पार्ट होता है, है ना। एक होता है कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म, एक होता है run time polymorphism. Run time polymorphism को इंप्लीमेंट करने के लिए आप पॉइंटर्स का इस्तेमाल करते हो। जहाँ पे पॉइंटर्स यूज हो जाए उसको रन टाइम कहा जाता होता है। तो what is virtual function, आपने ये डेफिनेशन लिखना था virtual function का, इतना याद कर लेना, इसी में से आपके पॉइंट्स निकल जाएंगे। आप इसका screenshot ले सकते हो। वर्चुअल फंक्शंस होते क्या हैं? कहता अगर आपने Cplusplus में रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म इंप्लीमेंट करना है या डायनामिक डिस्पैच इंप्लीमेंट करना है तो आपको इसकी जरूरत पड़ेगी। ये फंक्शंस क्या होते हैं, एक बेस क्लास होती है और एक डिराइव्ड क्लास होती है। तो मान लो आपकी दो क्लासेस हैं, एक क्लास दो क्लास, ठीक है ना। ये इनहेरिटेंस इंप्लीमेंट हुई पड़ी है। तो ये आपकी बेस क्लास है, ऊपर जो होती है उसको बेस बोलते हैं, नीचे जो उसको उसको होती है उसको चाइल्ड क्लास बोलते हैं। बेस क्लास में एक मेथड है गेट नाम का। अगर इसी नाम का मेथड दोबारा बन जाए गेट नाम का तो ये एक तरीके का ओवर राइडिंग होता है, और इस ओवर राइडिंग को सॉल्व करने के लिए virtual function यूज किए जाते होते हैं कि इसमें कौन सा गेट चलेगा कौन सा नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये आपका virtual function है। They allow you to define a common interface in a base class and provide different implementations of derived class. कहता है बेस क्लास में एक बार आप अपनी डेफिनेशन लिख दो, अगर इसकी, इसको इनहेरिट करने वाली दो तीन क्लासेस हैं तो ये सारी क्लासेस अपनी डेफिनेशन खुद लिखेंगी, इसी को यूज़ नहीं करेंगी, ठीक है ना। तो अपनी डेफिनेशन दोबारा बनाएंगे। Virtual functions are fundamental part of achieving polymorphism, which means that you can use a base class pointer. अब इसमें पॉइंटर्स का खेल होगा, बेस क्लास का पॉइंटर बनेगा जो रेफर करेगा किसी बेस क्लास के या डिराइव्ड क्लास के ऑब्जेक्ट को और उसके थ्रू वो चलेगा। अच्छा, बेसिकली ये है, आप ऐसे समझ लो कि यार जैसे आपकी ये दो क्लास है, ये है बेस क्लास और ये है डिराइव्ड क्लास। आपने यहाँ पे एक गेट फंक्शन बनाया है, आपने यहाँ पे एक गेट फंक्शन बनाया है। जब आपने बेस का पॉइंटर बनाया, बेस का पॉइंटर बनाया और उसको रेफरेंस पास कर दिया, p equal to derived का ऑब्जेक्ट पास कर दिया या बेस का ऑब्जेक्ट पास कर दिया, फिर आप p के थ्रू अगर गेट फंक्शन को कॉल करते हो तो अब कौन सा गेट चलना चाहिए, क्योंकि ऑब्जेक्ट पॉइंटर का है ये वाला, या क्योंकि मैंने रेफरेंस पास किया है डिराइव्ड का ये वाला। इसी सोल्यूशन, इसी प्रॉब्लम को दूर किया जाता है virtual function की मदद से। कहता है अगर आप virtual function बना लेते हो ना तो ये प्रॉब्लम का रेजोल्यूशन कब होगा, टाइप ऑफ ऑब्जेक्ट जो आप भेज रहे हो। अगर तुम डिराइव्ड का ऑब्जेक्ट भेज रहे हो तो डिराइव्ड वाला चलाएगा, अगर तुम बेस का ऑब्जेक्ट भेज रहे हो तो बेस का चलाएगा। लेकिन अगर आप नॉन virtual function होता तो वो कहता है यार पॉइंटर किसका है ये मैटर करेगा। अगर नॉन वर्चुअल है तो बेस पॉइंटर का है तो बेस की चीज चलाएगा, ये कंसेप्ट चलता है। अगर वर्चुअल है तो बेस पॉइंटर को रेफरेंस किसका पास किया गया है, बेस का कि डिराइव्ड का, उसके बेस पे virtual functions रन होते हैं। कहाँ यूज किया जाता है, जैसे हम, मैंने पहली लाइन में ही बताया है, पॉलीमॉर्फिज्म को अचीव करने के लिए या डायनामिक बाइंडिंग को अचीव करने के लिए हम इसको यूज करते हैं, ठीक है ना। तो ये आप एक्सप्लेनेशन पढ़ लेना। फिर हम बात करते हैं आगे इसके प्रोग्राम की। तो ये प्रोग्राम है, देखिए जरा, ये हमने एक शेप क्लास बनाई है, ठीक है। इसके अंदर एक कैलकुलेट एरिया मेथड रखा है, ठीक है ना। कैलकुलेट एरिया मेथड की रिटर्न टाइप है डबल और ये जीरो वैल्यू रिटर्न कर रहा है। अब शेप जो होती हैं, शेप कौन कौन सी होती हैं यार, एक सर्कल भी शेप है, एक रेक्टेंगल भी शेप है, शेप है, एक ट्रायंगल भी शेप है, एक स्क्वायर भी शेप है। हर एक शेप को एरिया कैलकुलेट करने का तरीका अलग अलग है। अगर सर्कल है तो फॉर्मूला होता है I think pi R square, ठीक है ना। अगर रेक्टेंगल है तो विथ इन टू हाइट, ठीक है ना। अगर स्क्वायर है तो साइड इन टू साइड। हर एक का, हर एक शेप का एरिया कैलकुलेट करने का मेथड अलग है। तो कोई भी अगर मैं क्लास बनाता हूँ सर्कल, क्योंकि ये शेप है तो ये शेप क्लास को इनहेरिट कर रही है। क्लास सर्कल ने क्या किया, शेप क्लास को इनहेरिट कर लिया। अब क्योंकि सर्कल कैलकुलेट करने का फॉर्मूला अलग है तो ये इस मेथड को दोबारा बनाएगा यहाँ पे कैलकुलेट एरिया, और इस मेथड के अंदर अपना फॉर्मूला लिख देगा। पाई का वैल्यू 3.14 होता है, 3.4 इंटू आर इंटू आर। अगर आप एक और क्लास बनाओगे, जैसे आ, स्क्वायर का या रेक्टेंगल का, तो उसमें आप कैलकुलेट एरिया का मेथड चेंज कर देना, मैं कोडिंग चेंज कर देना। पर मैंने इतना कॉम्प्लिकेट नहीं किया, मैंने सिंपल कंसेप्ट पे ही रहा, रहा हूँ। तो ये भाई शेप क्लास है, कोई भी शेप होगी उसका एरिया का मेथड तो कैलकुलेट करना ही पड़ेगा। जब मैंने सर्कल क्लास बनाई, क्योंकि ये शेप है तो इसने शेप क्लास को इनहेरिट कर लिया। इसको सर्कल के लिए आपको इनपुट रेडियस पता होना चाहिए। अगर आपको रेडियस पता है तो आप क्या कर सकते हो, एरिया ऑफ सर्कल कैलकुलेट कर सकते हो। इसका ये कंस्ट्रक्टर है, सर्कल सर्कल नेम, पैरामीटराइज है डबल आर, जो रेडियस की वैल्यू को सेट करता है। मेन के अंदर मैंने क्या किया, एक पॉइंटर ऑब्जेक्ट बनाया शेप का, और मैंने कहा कि सर्कल ऑब्जेक्ट को कॉल करो और फाइव वैल्यू पास कर। ये फाइव वैल्यू गई आपके आर के अंदर, ओके, आर की वैल्यू आपकी फाइव होगी, जो तो रेडियस की वैल्यू फाइव होगी सेट, रेडियस का आपका वैल्यू सेट हो गया फाइव। जब ये फाइव सेट हो गया, फिर आपने जब ये कैलकुलेट एरिया मेथड कॉल किया तो इसने क्या करना है, three point one four multiply by five multiply by five, five five से twenty five, twenty five multiply by three point fourteen, जो भी आंसर आएगा वो एरिया ऑफ सर्कल बना देना है। मैं जो मैंने यहाँ पे आपको प्रिंट कर दिया है, आपको ये आउटपुट आ गई है। तो यहाँ पे virtual function कहाँ इंप्लीमेंट हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे वर्चुअल कीवर्ड लगा है, तो जब तुमने यहाँ पे कैलकुलेट एरिया किया तो उसको कंफ्यूजन है, ये वाला चलाऊं कि ये वाला चलाऊं, सॉरी ये वाला चलाऊं। इस कंफ्यूजन को दूर कैसे कर रहा है, कहता है रेफरेंस किसका पास किया है, क्योंकि सर्कल का रेफरेंस पास किया है, मतलब इसका रेफरेंस पास किया है, तो इसी का कैलकुलेट एरिया मेथड कॉल करेगा, क्योंकि ये वर्चुअल है इसलिए। तो I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ लग गया होगा, ये आपने प्रोग्राम लिखना था, ठीक है। क्वेश्चन वन ए कंप्लीट, हम आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है कि भाई प्रोटेक्टेड access specifiers क्या होता है, पब्लिक से डिफरेंस क्या है, और इसका सब क्लास में कैसे यूज़ किया जाता होता है। तो चलते हैं हम अपने वीडियो की तरफ। देखो यार, जब आप एक प्रोग्राम बनाते हो ना, जब आप एक क्लास बनाते हो, तो मैंने जैसे एक क्लास बनाई, ठीक है, जब आप एक क्लास बनाते हो उस क्लास के अंदर आप कुछ भी रखते हो, चाहे आपने एक वेरिएबल रखा है लाइक इंट ए, चाहे आपने एक मेथड बनाया है वॉइड गेट, इन दोनों के साथ आप तीन असेस मेंशन कर सकते हो, पब्लिक, प्रोटेक्टेड एंड प्राइवेट। अगर आप लिखना भूल गए, नहीं लिखोगे तो बाय डिफॉल्ट प्राइवेट एसेस उठाएगा, ठीक है ना। जब इस क्लास को यूज करने की बारी आती है तो या तो आप इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाओगे ए स्पेस ए वन, जैसे ये अगर क्लास का नाम ए है, और फिर आप इस ए को एसेस करने की कोशिश करोगे, या इस क्लास को कोई इनहेरिट करेगा, class B colon public A, ठीक है ना, और फिर बी जो है बी, बी क्लास के अंदर से आप इसको असेस करने की कोशिश कर रहे हो, या क्लास के अंदर से ही यहां से भी कोई मेथड आपको असेस करने की कोशिश कर रहा है। जो पब्लिक एक्सेस होता है वो हर जगह चलता है। अगर आपका वेरिएबल या मेथड पब्लिक है तो चाहे ऑब्जेक्ट बनाओ, चाहे चाइल्ड क्लास बनाओ, चाहे क्लास के अंदर हो, तीनों जगह चलता है।
अगर आप प्रोटेक्टेड एक्सेस बनाते हो तो ये क्या करता है, क्लास के अंदर तो चलेगा ही चलेगा, चाइल्ड क्लास भी चला सकती है लेकिन ऑब्जेक्ट नहीं चला सकता है। इन शॉर्ट जो ऑब्जेक्ट है वो सिर्फ पब्लिक एक्सेस को चला सकता है और जो चाइल्ड क्लास है वो ऑब्जेक्ट और बेस क्लास की चीज़ों को चला सकती है, ठीक है ना। तो यही चीज़ हमने यहाँ पे मेंशन करी है, ठीक है ना। Protected access specially inheritance purpose के लिए है ताकि चाइल्ड क्लासेस यूज़ कर सकें। इसके अंदर जो भी वेरिएबल एंड फंक्शन रखोगे वो सारी चाइल्ड क्लासेस यूज़ कर सकेंगे, ऑब्जेक्ट्स इसको असेस नहीं कर सकता। तो प्रोटेक्ट थोड़ा रिस्ट्रिक्टेड है as compare to public. Public permissive है, कोई भी यूज़ कर सकता है। प्रोटेक्टेड ये रिपीट हो गया है क्या? आई थिंक ये रिपीट हो गया है मेरे से। हाँ, members declared as public can be accessed from anywhere within the program including outside the class where they are defined. कहता जो चीज़ पब्लिक के अंदर रखोगे वो क्लास के अंदर से क्लास के बाहर से जहां मर्जी से चला सकते हो, ठीक है ना। तो ये दो पॉइंट्स इसके हो गए और ये प्रोटेक्टेड का था, ठीक है ना। आ, ये डिफरेंस अभी आप रहने देना, इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर अप कर दूंगा, ठीक है ना। ये आप प्रोग्राम कर सकते, कर सकते हो इसका, ठीक है ना। तो ये बेस क्लास है, बेस क्लास के अंदर आपने प्रोटेक्टेड एक्सेस के अंदर वेरिएबल रखा है प्रोटेक्टेड वैर, जिसका वैल्यू 42 है। अगर आप और डिराइव्ड में आपने क्या किया है, डिराइव्ड में इसने इसको आपने इनहेरिट कर लिया है, इसको कॉल कर लिया है। अगर आप यहाँ पे इसको कॉल करोगे तो ये चलेगा, ठीक है ना। जब मैंने ये print protected area method call किया है तो वैल्यू 42 प्रिंट कर गया है। प्रोटेक्टेड एक्सेस चाइल्ड को पास होगा क्योंकि चाइल्ड का ऑब्जेक्ट बना है, चाइल्ड का ऑब्जेक्ट इस पब्लिक अपने पब्लिक मेंबर को कॉल कर सकता है जिसके अंदर से प्रोटेक्टेड मेंबर को कॉल किया गया है बेस के, तो ये चलेगा। अगर आप यहाँ पे बेस का ऑब्जेक्ट बनाते हो और अब आप अपने बेस के प्रोटेक्टेड वेरिएबल को कॉल करने की कोशिश करते हो तो ये नहीं चल सकता क्योंकि बेस क्लास का ऑब्जेक्ट प्रोटेक्टेड चीज़ें नहीं चलाता। अगर डिराइव्ड सीधा इसको कॉल करने की कोशिश करता है तो अगेन नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि डिराइव्ड का ऑब्जेक्ट भी अपने डिराइव्ड के प्रोटेक्टेड एक्सेस को नहीं चला सकेगा, तो ये दोनों पे एरर दे देगा। ओके, तो ये आपका एक सैंपल था जिसमें आप प्रोटेक्टेड को डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। पब्लिक और प्रोटेक्टेड का डिफरेंस मैं अपनी पिछली वीडियो में, अगली वीडियो में नेक्स्ट पार्ट में कवर अप कर दूंगा। Okay, sorry for the inconvenience, वो चेंजेस करते हुए मैं मेरे से गलत चेंजेस हो गई हैं। ओके, तो आगे चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। हमारा थर्ड क्वेश्चन क्या था? थर्ड क्वेश्चन था, कहते हैं यार दो फीचर्स बता दो ऊप्स के Cplusplus के कंपैरेटिवली, यानी कि स्ट्रक्चर्ड प्रोग्रामिंग के कंपैरेटिवली। तो दो फीचर्स क्या है भैया? पहला फीचर है इनकैप्सुलेशन। ये आप कई बार देखने को मिलेगा आपको। इनकैप्सुलेशन क्या है? जब आप एक क्लास बनाते हो बैंक, उसके अंदर जब आप वेरिएबल रख रहे हो ये, या आप मेथड रख रहे हो ये, ये दोनों क्योंकि क्लास के अंदर है तो ये इनकैप्सुलेटेड है।
इनकैप्सुलेटेड का मतलब क्या होता है? कहता है जैसे कि एक आपके पास बॉक्स है, उस बॉक्स के अंदर आप चीज़ें रखते जा रहे हो, आप इसके अंदर वेरिएबल भी रख रहे हो, आप इसके अंदर मेथड जिसको फंक्शंस भी कहा जाता है वो रख रहे हो, क्योंकि ये प्रोटेक्टेड एरिया, ये प्रोटेक्शन के अंदर रखा गया है, क्लास के प्रोटेक्शन के अंदर, तो ये इनकैप्सुलेशन कहलाता है, ठीक है ना। सबसे स्ट्राइकिंग इंपॉर्टेंट फीचर है Cplusplus का, डाटा आउटसाइड वर्ल्ड को सीधा एक्सेसिबल नहीं होता, फंक्शंस ही देखे जा सकते हैं, वो भी लिमिटेड। फंक्शंस क्या करते हैं, एक इंटरफेस प्रोवाइड करते हैं जिसके थ्रू ऑब्जेक्ट अपने डेटा को क्लास के और प्रोग्राम को यूज़ कर सकता है। तो एक फीचर है इनकैप्सुलेशन का जो आपको Cplusplus में, सी लैंग्वेज में नहीं मिलेगा, स्ट्रक्चर प्रोग्रामिंग में नहीं मिलेगा। दूसरा, आप कोई भी लिख सकते थे, मैंने इनहेरिटेंस लिखा है। तो इनहेरिटेंस क्या होता है? कंसेप्ट ऑफ रीयूजेबिलिटी। अगर बेस क्लास में, अगर बेस क्लास के अंदर आपने कोई मेथड बना दिया है गेट मेथड, तो जो डिराइव्ड क्लास होती है वो इस मेथड को सीधा यूज़ कर सकती है, उसको बनाने की ज़रूरत नहीं है। यही इनहेरिटेंस कहलाता है, रीयूजेबिलिटी। एक क्लास के मेथड्स और वेरिएबल दूसरी क्लास यूज़ कर लेगी। ऊपर वाली क्लास को बेस सुपर या पेरेंट कहते हैं, नीचे वाली क्लास को डिराइव्ड सब या चाइल्ड कहते हैं। ओके, तो ये दूसरा फीचर था इनहेरिटेंस का। इतना ही लिखना था, अगर आप चाहो तो इनहेरिटेंस का एक प्रोग्राम बना के भी दे सकते थे। तो इस प्रोग्राम में हमने क्या किया है, दो क्लासेस बनाई हैं। एक क्लास बनाई है ये स्टूडेंट वाली, ठीक है ना। किसी स्टूडेंट की डिटेल्स में आप क्या रखोगे, रोल नंबर और नाम। उसको पूछने के लिए गेट डिटेल्स, उसको डिस्प्ले कराने के लिए शो डिटेल्स। इस क्लास को इनहेरिट किया है रिजल्ट क्लास ने। रिजल्ट क्लास ने क्या किया है, स्टूडेंट को स्टूडेंट को इनहेरिट कर लिया है, ठीक है ना। इससे क्या हुआ है कि रोल नंबर और नेम इसको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। इसने दो सब्जेक्ट्स के मार्क्स लिए और टोटल वेरिएबल लिया। गेट मेथड में इसने इनको क्या किया है, इनपुट करवा लिया है दो सब्जेक्ट्स के मार्क्स, और शो मेथड में शो डिटेल्स को कॉल किया है जो रोल नंबर और नेम प्रिंट करवा देगा, और उसके बाद अपने मार्क्स की वैल्यूज, फिर उसको टोटल किया है और उस टोटल को प्रिंट करवा लेगा। तो रोल नंबर और नेम मुझे लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो मैं बेस क्लास से ही उठा लूंगा। इनहेरिटेंस के अंदर ऑब्जेक्ट हमेशा चाइल्ड क्लास का बनता है, रिजल्ट का बनेगा। तो हमने मेन के अंदर आके रिजल्ट का ऑब्जेक्ट बनाया और सारे फंक्शंस कॉल कर लिए। गेट डिटेल फंक्शंस जो बेस क्लास के अंदर पड़ा था वो भी चलेगा, फिर गेट मार्क्स एंड शो जो डिराइव्ड क्लास के अंदर पड़े थे वो भी चलेंगे, और चलने पे आपका ये आउटपुट आएगा, आप देख सकते हो। आप ये रोल नंबर डाला 12, नेम डाला अमन, फिर दो सब्जेक्ट्स में मार्क्स डाले और ये आपकी वैल्यू डिस्प्ले हो गई। ये जो वैल्यू डिस्प्ले हुई है ये इस शो डिटेल से डिस्प्ले हुई है, और ये जो वैल्यू डिस्प्ले हुई है वो यहाँ से डिस्प्ले हुई है। तो ये इनहेरिटेंस का एक सैम्पल प्रोग्राम आप याद करके लिख सकते हो। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन क्या था, डी पार्ट। डी पार्ट था हमारा, कहता फ्रेंड फंक्शन क्या है, क्यों यूज करते हो, और क्या ये इनकैप्सुलेशन के रूल को तोड़ता है। तो ये उसने दो चीज़ें पूछी थी। तो भाई फ्रेंड फंक्शन होता क्या है, फ्रेंड फंक्शन एक या दो क्लासेस के फ्रेंड बन जाता है। जैसे मान लो ये आपकी क्लास है ए नाम की, ये आपकी क्लास है बी नाम की। जो फ्रेंड फंक्शन होता है, फ्रेंड फंक्शन होता है, जैसे एक्स एक फंक्शन है, वो इसके अंदर भी डिक्लेयर हो जाता है, इसके अंदर भी डिक्लेयर हो जाता है। डिक्लेयर होने से ये क्या करता है, दोनों क्लासेस के प्राइवेट, पब्लिक और प्रोटेक्टेड चीज़ों को कॉल कर सकता है, इसको कोई रोक नहीं सकता। हाँ, जब कॉल करेगा तो ऑब्जेक्ट्स के थ्रू कॉल करेगा, ठीक है ना, लेकिन वो कॉल कर सकता है, ठीक है ना। अब इनकैप्सुलेशन क्या होता था भाई? इनकैप्सुलेशन होता था कि भाई डेटा को आपने सिक्योर किया हुआ है आउटसाइड वर्ल्ड को with the help of private, public and protected. इसने तोड़ दिया ये रूल, तो ऑब्वियसली ये फ्रेंड फंक्शन जो है इनकैप्सुलेशन के रूल को तोड़ता है। तो सबसे पहले हमने क्या लिखना था पेपर में? सबसे पहले हमने लिखना था फ्रेंड फंक्शन का एक छोटा सा डेफिनेशन कि फ्रेंड फंक्शन क्या होता है। एक ऐसा फंक्शन होता है जो क्लास का मेंबर नहीं होता, लेकिन क्लास की सारी चीज़ों को असेस करने का राइट होता है इसके पास। ये असेस भी कर सकता है, मॉडिफाई भी कर सकता है प्राइवेट, पब्लिक या प्रोटेक्टेड मेंबर्स को। क्यों यूज करते हैं हम? ताकि हम प्राइवेट एंड प्रोटेक्टेड मेंबर्स किसी क्लास के असेस कर सकें। पब्लिक तो भाई ऑलरेडी ऑलरेडी अवेलेबल होता है, लेकिन प्राइवेट और प्रोटेक्टेड मेंबर्स भी असेस करने हैं तो फ्रेंड फंक्शन के थ्रू कर सकते हो। इससे थोड़ी एफिशिएंसी बढ़ जाती है, ठीक है ना। प्राइवेट डेटा को अच्छे से यूज करना, असेस करना आसान हो जाता है। और नॉन मेंबर फंक्शनैलिटी, क्लास का मेंबर ना बन के भी फ्रेंड फंक्शन जो है उसके मेंबर की तरह बिहेव करता है और उसकी सारी वैल्यूज को असेस कर सकता है। तो ये यूटिलिटी है फ्रेंड फंक्शन को यूज करने का, ये फायदे हैं एक तरीके के। वायोलेशन करता है, हाँ बिल्कुल करता है, जो मैंने यहाँ पे आपको एक्सप्लेन किया है। भाई फ्रेंड फंक्शन डेफिनेटली ब्रेक करता है क्योंकि एक्सटर्नल फंक्शंस जो है वो इंटरनल डिटेल्स क्लास की उठा लेती है, ठीक है ना। इस वजह से मिसयूज होता है और कोड एरर प्रोन हो सकता है। अब ये प्रोग्राम है आपके फ्रेंड फंक्शन का। तो ये क्लास टेस्ट है। इस क्लास टेस्ट के अंदर क्या हुआ है, इस क्लास टेस्ट के अंदर प्राइवेट पब्लिक असेस के अंदर हमने दो वेरिएबल रखे हैं, ए और बी। कंस्ट्रक्टर बनाया है जिसके अंदर ए और बी की वैल्यू इनिशियलाइज कर ली है। टेस्ट के अंदर जब मैंने ये ऑब्जेक्ट बनाया T one twelve and thirty three, तो एक ऑब्जेक्ट बना जिसके अंदर ए की वैल्यू ट्वेल्व और बी की वैल्यू थर्टी थ्री हो गई है, ठीक है ना। अब ये देखो ये प्राइवेट के अंदर पड़ा है, तो यहाँ से टी वन अगर चाहे ना तो असेस नहीं कर पाएगा टी वन डॉट ए को। लेकिन मैंने क्या किया, एक फ्रेंड फंक्शन बनाया मीन नाम का। कैसे बनाया, क्लास के अंदर इसको डिक्लेयर कर दिया फ्रेंड कीवर्ड से, वॉइड मीन से, और ये एक पैरामीटर लेगा तो टेस्ट ऑब्जेक्ट का एज ए पैरामीटर रिसीव कर लिया है। मेन ने क्या किया है, मीन टी वन को जब कॉल किया है तो मीन टी वन का डेफिनेशन ये रहा। जब डिफाइन करना है कोई फ्रेंड कीवर्ड नहीं लगेगा, कोई स्कोप रजिस्ट्रेशन नहीं, कोई क्लास नेम नहीं। Void mean test obj, obj dot A plus obj dot B upon two, ये मीन निकालने का, मीन या एवरेज निकालने का फॉर्मूला है। A plus B upon two कर दिया क्योंकि दो वैल्यूज हैं, उसको फ्लोट में रिसीव किया और उसको प्रिंट करवा लिया। अब ये ए और बी चाहे प्राइवेट एक्सेस में पड़े थे लेकिन अब चल जाएंगे, क्यों? क्योंकि मीन जो है वो फ्रेंड फंक्शन है, इसका फ्रेंड है, तो इन वैल्यूज को असेस कर लेगा। तो आपका आंसर आएगा ये 22.5। तो ये आपका फ्रेंड फंक्शन का एक प्रोग्राम था जो आप इसमें एक्सप्लेन कर सकते थे क्योंकि उसने एग्जाम्पल मांगी थी।
आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन था ई पॉइंट अर्ली बाइंडिंग क्या होता है, लेट बाइंडिंग क्या होता है, इसको एक्सप्लेन करो। देखो अर्ली बाइंडिंग और लेट बाइंडिंग क्या होता है, हम एक पहले क्लास बनाते हैं या कुछ भी कोड करते हैं जिसके अंदर हम फंक्शंस बनाते हैं, फंक्शंस को डेफिनेशन देते हैं। गेट नाम का फंक्शन बना दिया, उसका कोड लिख दिया, शो नाम का फंक्शन बना दिया, उसका कोड लिख दिया। फिर हम क्या करते हैं, मेन के अंदर जब जाते हैं, मेन के अंदर इन क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, ठीक है ना, क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं और ऑब्जेक्ट के थ्रू इन फंक्शंस को कॉल कर लेते हैं, obj dot get लिख के, obj dot show लिख के, ठीक है ना। जब आप कंपाइल करने का इंस्ट्रक्शन देते हो तो ये कॉल, ये लिंक डेफिनेशन के साथ लिंक होता है, बाइंड होता है। दिस लिंकिंग और this binding can be achieved at two stages, early binding और लेट बाइंडिंग। अर्ली बाइंडिंग मतलब as soon as you compile your program, उसी वक्त आपका लिंकिंग सेट हो जाएगा कि इस फंक्शन से इस, इस डेफिनेशन, इस फंक्शन कॉल से ये फंक्शन डेफिनेशन एग्जीक्यूट होगा, ठीक है ना। तो ये पहले ही डिसाइड हो जाएगा, ये अर्ली बाइंडिंग कहलाता है। लेट बाइंडिंग में क्या होता है कि भैया इसमें पॉइंटर्स का कंसेप्ट यूज कर लिया जाता है, ठीक है ना, जैसे आपने अभी virtual function किया है, पॉइंटर्स का कंसेप्ट यूज कर लिया जाता है based on the reference that you are passing. जब आपका प्रोग्राम रन होता है, रन करते हुए वो रेफरेंस को क्लियर करता है, रेफरेंस जब पता चलता है तब वो लिंकिंग करता है। The function call is linked with the function definition at the run time based on the reference that you are passing, तो वो लेट बाइंडिंग कहलाती है, ठीक है ना। तो ये अर्ली बाइंडिंग और लेट बाइंडिंग के डिफरेंस में आप लिख सकते थे, मैंने जो समझाया है वही एक्सप्लेनेशन है आपकी, ठीक है ना। अर्ली बाइंडिंग जो है वो Cplusplus में नॉन virtual फंक्शंस की मदद से इंप्लीमेंट किया जाता है, function overriding, function overloading. Late binding को इंप्लीमेंट करने के लिए आपको पॉइंटर्स और virtual फंक्शंस का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये आपका थियोरेटिकल डिफरेंस था और इसका एक एग्जाम्पल देना था दोनों का, तो दोनों का मैंने एग्जाम्पल आपको यहाँ पे लिख के दे दिया है। मैंने प्रोग्राम रन नहीं किया है, अभी आपने ओवरराइडिंग की थी। अगर बेस और डिराइव्ड दोनों में शो नाम का फंक्शन हो जाएगा तो जब तुम डिराइव्ड का ऑब्जेक्ट बनाओगे तो डिराइव्ड का ही शो चलेगा, बेस का शो नहीं चलेगा। ये ओवरराइडिंग कहलाती है। ये जो कनेक्टिविटी है ये कंपाइल टाइम ही हो जाएगी, ये अर्ली बाइंडिंग कहलाती है। virtual function जिसमें पॉइंटर्स का इस्तेमाल हो, as you can see base pointer, base pointer के थ्रू आप रेफरेंस पास कर रहे हो, बेस को बेस का पास करोगे, पॉइंटर भी बेस का है, रेफरेंस भी बेस का है, तो बेस का शो ही चलेगा। अगर आपने रेफरेंस पास कर दिया है यहाँ पे पॉइंटर का, डिराइव्ड का, देखो डिराइव्ड ऑब्जेक्ट, डिराइव्ड ऑब्जेक्ट का रेफरेंस पास करोगे तो शो मेथड डिराइव्ड का चलेगा। तो ये virtual function जो है ये लेट बाइंडिंग का पार्ट है, और जो मेथड ओवरराइडिंग या मेथड ओवरलोडिंग है वो अर्ली बाइंडिंग का पार्ट है, जिसको आप एग्जाम्पल आप दे सकते थे, ठीक है ना। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन भी खत्म हो गया। अगला क्वेश्चन है कंस्ट्रक्टर्स क्या है। भाई ये कॉमन क्वेश्चन है, ये तो आपको याद करना ही पड़ेगा अगर आप Cplusplus का पेपर प्रिपेयर कर रहे हो तो। कंस्ट्रक्टर्स क्या होते हैं?
जब आप क्लास बनाते हो, उस क्लास के अंदर जब आप वेरिएबल रखते हो, मान लो इंट एक्स, इस वेरिएबल को कोई ना कोई वैल्यू मिल जाए तो उसके लिए आप क्या करते हो, इसी क्लास के अंदर एक कंस्ट्रक्टर बना लेते हो और उस कंस्ट्रक्टर के अंदर इसकी वैल्यू एक्स की वैल्यू कुछ सेट कर देते हो। इन केस अगर यूज़र आपको इनपुट देना भूल जाए तो एक्स की कोई ना कोई डिफॉल्ट वैल्यू सेट कर दी जाए। तो कंस्ट्रक्टर्स होते क्या है भाई, मेंबर्स को इनिशियलाइज करने के लिए कोई ना कोई इनिशियल वैल्यू मिल जाए इसलिए इसको यूज़ किया जाता होता है। इनको कॉल करने की जरूरत नहीं पड़ती, जब आप ऑब्जेक्ट्स बनाते हो तो ये अपने आप कॉल हो जाते हैं बैकग्राउंड में। इनका नाम वही होगा जो क्लास का नाम है। इनकी रिटर्न टाइप नहीं रख सकते, वॉइड भी नहीं रख सकते, ना ये इनहेरिट होंगे, ना ये स्टैटिक होंगे, ना ये वर्चुअल होंगे। इनको पब्लिक एक्सेस के अंदर रखना जरूरी होता है क्योंकि ऑब्जेक्ट सिर्फ पब्लिक को ही चला सकता है, प्राइवेट प्रोटेक्टेड को नहीं चला सकता। इनमें आप आर्गुमेंट रख सकते हो, तीन चार कंस्ट्रक्टर बना सकते हो डिफरेंट डिफरेंट आर्गुमेंट रख के, तो ऐसे में इसको ओवरलोडिंग कहा जाता होता है। और एक छोटा सा एग्जाम्पल कंस्ट्रक्टर का, मैंने डिफॉल्ट का ही एग्जाम्पल ले लिया है। क्लास टेस्ट बनाई, इसके अंदर ए बी वेरिएबल लिए, टेस्ट नाम का ही कंस्ट्रक्टर बनाया है क्योंकि और के नाम हो ही नहीं सकता। इसको पब्लिक एक्सेस के अंदर रखना जरूरी है। उसके अंदर ए और बी की डिफॉल्ट वैल्यूज मैंने जीरो सेट कर दी है। जैसे ही मेन फंक्शन के अंदर आप टेस्ट टी वन ऑब्जेक्ट बनाओगे, ये कंस्ट्रक्टर चल पड़ेगा और आपके ए और बी की वैल्यू जीरो और वन सेट कर दी जाएंगी। तो ये आपका कंस्ट्रक्टर, कंस्ट्रक्टर के फीचर्स और कंस्ट्रक्टर का एक सैंपल कोड आप लिख सकते थे पेपर के लिए, ये आपका कवर अप हो गया है। अगला question, run time polymorphism, again ये भी virtual function ही है, इसमें virtual function ही एक्सप्लेन करना था। तो रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म होता क्या है? Run time polymorph sorry run time polymorphism को हम डायनामिक पॉलीमॉर्फिज्म भी कहते हैं या लेट बाइंडिंग भी कहते हैं, ठीक है ना। Run time polymorphism dynamic polymorphism है या लेट बाइंडिंग है, मैं अभी आपको समझा के हटा हूँ पीछे, ठीक है ना। ये कब होता है? जब डिराइव्ड क्लास बेस क्लास के मेथड को ओवरराइड कर देती है और किस मेथड को कॉल करना है ये डिसीजन लिया जाता है जिस टाइप का ऑब्जेक्ट आप रेफर करोगे। इससे आपको फ्लेक्सिबिलिटी और एक्सटेंसिबिलिटी मिलती है कोड में। इसको इंप्लीमेंट करने के लिए, रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म को इंप्लीमेंट करने के लिए आप virtual फंक्शंस का इस्तेमाल करते हो, ठीक है ना। virtual function को कॉल करने का टाइम, जो लिंकिंग होगी वो रन टाइम पे डिसाइड की जाती है based on the object you are passing. ये आपका प्रोग्राम सेम वही प्रोग्राम है जो आपने पीछे किया था, उसी प्रोग्राम को आप यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में दे सकते थे virtual function के। virtual function का प्रोग्राम आए, रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म का प्रोग्राम आए, लेट बाइंडिंग का प्रोग्राम आए, आपने एक ही प्रोग्राम लिखना है, यही प्रोग्राम याद कर लीजिए, ये सब में निकल जाएगा रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म के अंदर। इस क्वेश्चन के बाद अगला क्वेश्चन था हमारा S T L, standard template library. यार ये एक लाइब्रेरी प्रोवाइडेड है जिसमें जैसे आपने डेटा स्ट्रक्चर, स्टैक, क्यू, जो आपको एम सी एस दो सौ ग्यारह या बी सी एस जीरो बयालीस में अंदर ये जो आप टॉपिक सीखते हो, स्टैक हो गया, की हो गया, लिंक लिस्ट हो गया, इनको इंप्लीमेंट करना है Cplusplus के अंदर, तो Cplusplus आपको बनी बनी लाइब्रेरी देता है जिसको आप यूज़ कर सकते हो, तो इसको एस टी एल बोलते हो। एस टी एल एक स्टैंडर्ड टेम्पलेट लाइब्रेरी है जिसके अंदर बनी बनाई टेम्पलेट क्लासेस और फंक्शंस पड़े हुए हैं जिसकी मदद से आप डेटा स्ट्रक्चर्स या एल्गोरिथम्स को इंप्लीमेंट कर सकते हो। एस टी एल एक की कंपोनेंट है Cplusplus की लाइब्रेरी का, ठीक है ना, और Cplusplus प्रोग्रामिंग का यूजफुल फीचर है।
ठीक है ना। बने बनाए pre implemented efficient and reusable data structure provide करता है, ठीक है ना। एसटीएल में कई कंपोनेंट्स होते हैं, कंटेनर्स पड़े होते हैं जिसके अंदर वेक्टर्स, लिस्ट, क्यू, स्टैक जैसी चीज़ें बनी होती हैं। कुछ कोड लिखे होते हैं एल्गोरिदम्स, जैसे सॉर्टिंग सर्चिंग का कोड लिखा होगा आपको। आइटरेटर्स होते हैं, कंटेनर्स के अंदर से चीज़ों चीज़ों को बार बार एग्जीक्यूट करने के लिए आप आइटरेटर्स को यूज़ कर सकते हो, लूप के थ्रू ये काम करते हैं, ठीक है ना। तो ये एसटीएल है। इसका इंपॉर्टेंस क्या है? रीयूजेबल, भाई ऑलरेडी बना हुआ है, स्टैक डाटा स्ट्रक्चर हम ऑलरेडी बना चुके हैं, तुम दोबारा मेहनत क्यों करोगे, इसको यूज़ कर लेना। एफिशिएंट है, इनका कोड हाईली ऑप्टिमाइज्ड है, efficient and well tested algorithms होती हैं, तो एफिशिएंट है। कंसिस्टेंट है, किसी भी डेटा टाइप के साथ किसी भी प्रोग्राम के अंदर इसको आसानी से मर्ज किया जा सकता है, चलाया जा सकता है, ठीक है ना। ये कोड मेंटेनेबल है और इनको समझना भी आसान होता है। प्रोडक्टिविटी, भाई बार बार कोड नहीं लिखना पड़ेगा, कोई प्रॉब्लम सॉल्व करनी है आपने तो आप उसकी डाटा स्ट्रक्चर कैसे इंप्लीमेंट होगा वो छोड़ो, आप मेन कोडिंग कोडिंग पे ध्यान दो, तो इससे प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। और ये स्टैंडर्डाइज्ड है, पोर्टेबिलिटी किसी भी प्लेटफॉर्म पे किसी भी कंपाइलर पे ये एसटीएल लाइब्रेरी सपोर्ट करती हैं, चलती हैं। तो ये आपका एसटीएल का क्वेश्चन था। इसी के साथ फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है, ठीक है ना। आगे चलते हैं, सेकंड क्वेश्चन था। सेकंड क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन था कि भाई ऊप्स क्या होती है, benefits of OOPs. Theory question है, इसमें उसने एग्जाम्पल भी नहीं बोली थी, तो आप थ्योरी लिख सकते थे। मैंने जितनी मुझे पता है, जो मुझे लगता है सही है, वो मैंने थ्योरी लिख दी है। ऊप्स ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग होती है। हम Cplusplus के अंदर एक क्लास बनाएंगे, उस क्लास के ऑब्जेक्ट्स बनाएंगे, उन ऑब्जेक्ट्स को मेन के अंदर इंप्लीमेंट करेंगे। ऐसा करने से क्लास मुझे कई नए फीचर्स देगी, इनहेरिटेंस का फीचर दे देगी, कंस्ट्रक्टर का फीचर दे देगी, इनकैप्सुलेशन का फीचर दे देगी, डेटा हाइडिंग का फीचर दे देगी। इसीलिए हम ऊप्स, ऊप्स को ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग कहते हैं, ठीक है ना। जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है ये ऑब्जेक्ट्स के इर्द गिर्द ही घूमती है, ये सारी चीज़, ऑब्जेक्ट जिसको आप इंस्टेंस भी बोलते हो, ठीक है ना। ये basically object oriented programming encapsulation और ऑब्जेक्ट आइडेंटिटी को सपोर्ट करता है, उसके हिसाब से कोड कर, कोड करता है, ठीक है ना। क्लासेस बनी बनाई डाटा टाइप है, यूजर डिफाइंड डाटा टाइप है, जिसके अंदर वेरिएबल्स और मेथड्स को आप रख सकते हो, ठीक है ना। अब इसके फायदे क्या है, ऊप्स का फायदा क्या है? मॉड्यूलरिटी, आपके कोड के छोटे छोटे मॉड्यूल्स बना के उन मॉड्यूल्स को इकट्ठा करने में ये हेल्प करेगा। इनहेरिटेंस है तो भैया रीयूजेबिलिटी है। अगर एक क्लास ने एक इंट ए वेरिएबल ले लिया है तो दूसरी क्लास जो चाइल्ड है उसको ए वेरिएबल दोबारा लेने की जरूरत नहीं है, वो इसी का यूज कर सकती है, तो ये रीयूजेबल है। फ्लेक्सिबिलिटी है, पॉलीमॉर्फिज्म दे रहा है तो एक नाम को आप यूज कर सकते हो। एक्सटेंसिबिलिटी दे रहा है, आप कोड को रिपीट कर सकते हो। डेटा एब्स्ट्रैक्शन, कॉम्प्लेक्स सिस्टम्स को जब आप सॉल्व करोगे तो उसको मॉडलिंग करना, हाइडिंग इंप्लीमेंटेशन करना, ये सब आसान दे देता है।
डिबग, डिबग का मतलब होता है बग फाइंड आउट करना या एरर फाइंड आउट करना, ये आसान है, इसमें डिबगिंग आसान है, मेंटेन करना आसान होता है आपकी Cplusplus की, अ, प्रोग्राम्स को। कोलैब करना, डिफरेंट डेवलपर्स आपस में मिलकर कोड लिख सकते हैं, उसमें हेल्प करता है, ठीक है ना। Natural modelling, real world entities, real world situations को, रिलेशनशिप्स को दिखाने के लिए अगर आप ऊप्स के कंसेप्ट को फॉलो करोगे तो ये ज़्यादा आसान कर देंगे कोड को as compare to structured programming, जो कि Cplusplus सी लैंग्वेज है। तो इसी ये थ्योरी थी आपकी जो लिखनी थी आपने बेनिफिट्स में और ऊप्स की डेफिनेशन में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है टाइप कास्टिंग को एक्सप्लेन करो एग्जाम्पल के साथ। ऑटोमेटिक क्या होती है वो एक्सप्लेन करो और दूसरी टाइप कास्टिंग क्या है वो एक्सप्लेन करो। तो टाइप कास्टिंग होती क्या है? टाइप कास्टिंग सिंपली सी बात है, हमने एक इंट वेरिएबल लिया है मान लो ए जिसकी वैल्यू है 10, एक हमने फ्लोट वेरिएबल लिया है जिसकी वैल्यू है बी 4.7। अब अगर मैं ए इक्वल टू बी लिखूंगा तो मैं एक डिफरेंट डेटा टाइप की वैल्यू को दूसरी डेटा टाइप में पास कर रहा हूँ, ये टाइप कास्टिंग कहलाती है। ये दो तरीके से हो सकती है, ऑटोमेटिक जिसको आप इम्प्लिसिट भी कहते हो और यूजर डिफाइंड जिसको आप एक्सप्लिसिट या मैनुअल भी कह सकते हो। ऑटोमेटिक कास्टिंग सी का कंपाइलर अपने आप कर देगा, आपको लिखने की जरूरत नहीं है। जैसे यहाँ पे हमने किया हुआ है, ये एग्जाम्पल आप लिख सकते थे कि आपने ए लिया, ए को बी में पास किया, ये ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगा, बी के अंदर वैल्यू 42.0 जाएगी। तो अगर यहाँ पे मैं बी इक्वल टू ए लिखता हूँ तो ए की वैल्यू 10.0 बी में पास कर देगा। ऑटोमेटिक इम्प्लिसिट अपने आप होती है, ठीक है ना, अपने आप कन्वर्ट कर देता है वो Cplusplus का कंपाइलर, प्रोग्रामर को टेंशन लेने की जरूरत नहीं होती। फिर आता है एक्सप्लिसिट टाइप कास्टिंग। इसमें हम क्या करते हैं, मेनली हम ब्रैकेट में मेंशन करते हैं। जैसे आपने एक इंट ए वेरिएबल लिया और बी वेरिएबल लिया, एक वेरिएबल लिया हमने फ्लोट सी नाम का, ए का वैल्यू आपने 10 लिखा, बी का वैल्यू आपने 3 लिखा, फिर आपने लिखा c is equals to A divide by B. तो यहाँ पे आप इंटीजर वैल्यू को इंटीजर वैल्यू से डिवाइड कर रहे हो, तो Cplusplus का कंपाइलर आपको इंटीजर में ही आंसर देगा। तो 10 डिवाइड बाय जब 3 किया तुमने तो ये 3.3333 हो-, होना चाहिए था, लेकिन क्योंकि ये रूल फॉलो करता है तो वो पॉइंट वैल्यू वैल्यू छोड़ देगा, सिर्फ 3 वैल्यू उठाएगा। 3 वैल्यू जब आप सी में डालोगे और इसको प्रिंट कराओगे सी आउट में, ठीक है ना, तो इस वक्त आपका कंपाइलर आपको वैल्यू देगा 3.0, नॉट 3.333, क्योंकि यहाँ पे टाइप कास्टिंग की वजह से वो इंट हो गया। लेकिन मैं ब्रैकेट के अंदर मेंशन कर सकता हूँ कि भाई मुझे आंसर फ्लोट में चाहिए।
अब अगर आपने ब्रैकेट में फ्लोट लिख दिया है तो आपने एक्सप्लिसिटली कंपाइलर को बताया है कि मुझे इस डेटा टाइप में रिजल्ट चाहिए, तो ऐसे सिचुएशन में ये एक्सप्लिसिट टाइप कास्टिंग कहलाएगा और आपका आंसर अब 3.0 ना होके 3.333 हो जाएगा, ठीक है ना। तो आप ये एग्जाम्पल भी दे सकते थे या एक आसान एग्जाम्पल ये वाली आप इतना सा कोड लिख के भी समझा सकते थे, ठीक है ना। एक्सप्लिसिट टाइप कास्टिंग को कन्वर्जन भी कहा जाता होता है, ठीक है ना। और इस वजह से कई बार आपका डेटा लॉस भी हो सकता है। डेटा लॉस का मतलब क्या है, अब अगर आप x की वैल्यू 3.14 को इंटीजर में कन्वर्ट करोगे तो इंटीजर तो भाई सिर्फ 3 ही लेता है ना, वो 0.14 तो लेगा नहीं, तो आपके y के अंदर वैल्यू 3 जाएगी ना कि 3.14, तो 0.14 वाला डाटा आपका लॉस हो जाएगा। ये इशू है। अब मेन डिफरेंस क्या है दोनों में, ऑटोमेटिक कास्टिंग कब होती है, बिना प्रोग्रामर की इंटरवेंशन के, बिना प्रोग्रामर की छेड़छाड़ से अपने आप होती है, कंपाइलर करके देता है। एक्सप्लिसिट प्रोग्रामर करता है, प्रोग्रामर बताता है मुझे किस टाइप में रिजल्ट चाहिए, वो बताने के लिए या वो स्टैटिक कास्ट को यूज़ करता है या डाटा टाइप का नाम मेंशन करता है जिसमें उसको रिजल्ट चाहिए। तो ये आपका टाइप कास्टिंग का क्वेश्चन था जिसको आप एक्सप्लेन कर सकते थे। सेकंड क्वेश्चन का सी पार्ट कहता है इंफॉर्मेशन हाइडिंग और इनकैप्सुलेशन का डिफरेंस। दिसंबर 2022 के क्वेश्चन पेपर का ये पहला क्वेश्चन था जो 2 का सी दोबारा आया है, ठीक है ना। तो अगर आप ये क्वेश्चन पेपर करते हो तो पॉसिबिलिटीज हैं 3-4 क्वेश्चंस या उससे ज़्यादा क्वेश्चंस आपके पेपर में रिपीट हो जाए। तो क्वेश्चन पेपर प्रिपेयर कर लो, लास्ट 3 इयर्स के क्वेश्चन पेपर प्रिपेयर कर लेना काफ़ी होता है। अगर आप उनको अच्छे से कर लोगे तो आई थिंक आप पास हो जाओगे, नाइन्टी नाइन परसेंट मैं श्योर हूँ आप पास हो जाओगे। लेकिन आपको टेक्निकल नॉलेज भी होना चाहिए, आपको प्रोग्राम लिखने आने चाहिए अलॉन्ग विद द theory. तो चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। इंफॉर्मेशन हाइडिंग और इनकैप्सुलेशन है क्या? इनकैप्सुलेशन मैं इस वीडियो में भी बता चुका हूँ कि ये जो क्लास है ना, इस ये इस क्लास ने आपको कवर दे दिया है इन वेरिएबल्स को, तो ये इनकैप्सुलेशन ऑफ एट्रीब्यूट्स है, इन मेथड्स को भी इनकैप्सुलेशन दे दिया है, ठीक है ना, तो वो सिक्योरिटी दे दी है, तो ये इनकैप्सुलेशन है। होता क्या है, wrapping up of data and functions, ये डेटा और ये फंक्शंस को रैप करके इकट्ठा करके एक क्लास के अंदर डाल दिया है, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट फीचर है, क्लास वालों को क्लास के बाहर से कोई भी, जैसे मेन है या इसका ऑब्जेक्ट है बैंक बी वन, ये इसको सीधा नहीं चला पाएगा, ठीक है ना। उसके लिए आप इसको पब्लिक या प्राइवेट access specifiers से शो या हाइड कर सकते हो कि आपने क्या करना है। तो ये इन्फॉर्मेशन हाइडिंग है, और सॉरी ये इनकैप्सुलेशन है। इन्फॉर्मेशन हाइडिंग क्या था? इन्फॉर्मेशन हाइडिंग था कि भाई आ, आप अपने डेटा को सिक्योर करोगे, अपनी क्लास के अंदर को जो डेटा है वो सिक्योर करोगे। किससे सिक्योर करोगे? ऑब्जेक्ट से और चाइल्ड क्लासेस से। कैसे करोगे? access specifiers की मदद से, प्राइवेट पब्लिक एंड प्रोटेक्टेड, ठीक है ना। ये इन्फॉर्मेशन हाइडिंग और इनकैप्सुलेशन का डिफरेंस था। ये डाटा सिक्योरिटी के कंसेप्ट को फोकस करती है, ये रैपिंग अप ऑफ डेटा के कंसेप्ट को फोकस करती है। ये डेटा यूजेज को हाइड करता है, ये कम्प्लेक्सिटी को हाइड करता है। ये एक प्रोसेस है, एक टेक्निक है, ये एक सब प्रोसेस है बिगर प्रोसेस का, ठीक है ना। इसके लिए आप प्राइवेट के थ्रू डाटा हाइड करते हो, इनकैप्सुलेटेड, प्राइवेट, पब्लिक और प्रोटेक्टेड तीनों की मदद से होती है। तो ये आपका इंफॉर्मेशन हाइडिंग और आ, क्लास का डिफरेंस था। आप इसी प्रोग्राम के थ्रू इंफॉर्मेशन हाइडिंग और इनकैप्सुलेशन को एक्सप्लेन कर सकते थे। इंफॉर्मेशन हाइडिंग में आप प्राइवेट और पब्लिक को एक्सप्लेन करते हैं, इनकैप्सुलेशन में अंदर आप बताते हैं कि आपने वेरिएबल्स और फंक्शंस को क्लास के अंदर रखा है। तो ये थ्योरी अलॉन्ग विद द ये सैंपल, ये एग्जाम्पल जो आप अपने क्वेश्चन में दे सकते थे। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन आज का डी पार्ट है, ओवरलोडिंग और ओवरराइडिंग क्या होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो तीन बार ये भी आ चुका है। दिसंबर 2022 से पहले जून 2022 के अंदर भी ये क्वेश्चन आया था, ठीक है ना। तो उसको करते हैं हम, ठीक है। ओवरलोडिंग और ओवरराइडिंग होता क्या है? ओवरलोडिंग एक क्लास के अंदर होती है। आपने एक क्लास बनाई है, उसी के अंदर दो मेथड बना रहे हो, ये ओवरलोडिंग है। ओवरराइडिंग आप दो क्लासेस बनाते हो, इसके अंदर भी सेम मेथड नेम है, इसके अंदर भी सेम मेथड नेम है, इनको इनहेरिट किया गया है, ये ओवरराइडिंग होती है। तो ये एक क्लास के अंदर या बिना क्लास के भी हो जाएगी, ये दो क्लासेस के अंदर होगी, बेस और चाइल्ड के अंदर। इनमें फंक्शंस का नाम सेम होता है, आर्गुमेंट लिस्ट अलग अलग होती है। ओवरलोडिंग में अगर आप गेट फंक्शन बना रहे हो दो, तो एक आप बिना आर्गुमेंट का रखोगे, एक आर्गुमेंट के थ्रू रख लोगे। लेकिन ओवरराइडिंग में नाम भी सेम होता है और आर्गुमेंट की डेटा टाइप या नंबर भी सेम होता है। ओवरलोडेड दोनों फंक्शंस को कॉल किया जा सकता है अगर आप पैरामीटर लिस्ट चेंज कर लो। इसमें जनरली चाइल्ड क्लास का ही मेथड चलता है क्योंकि वो ओवरराइड कर सकता है, लेकिन आप बेस का ऑब्जेक्ट बना के बेस के फंक्शन को भी कॉल कर सकते हैं। ये सेम स्कोप, क्योंकि एक ही क्लास के अंदर है, एक ही क्लास के अंदर पड़े हैं तो एक ही स्कोप के अंदर पड़े हैं। ये अलग अलग क्लासेस के अंदर पड़े हैं तो ये डिफरेंट स्कोप में पड़े हैं। इनका फंक्शन डेफिनेशन अलग होता है, एक में आर्गुमेंट होंगे, एक में नहीं होंगे। इनका फंक्शन डेफिनेशन भी सेम होता है। ये सिंटैक्स है आपका, ये सिंटैक्स क्या होगा? एक फंक्शन नेम, दूसरा फंक्शन नेम, नाम सेम रखना, आर्गुमेंट अलग अलग कर देना, ओवरलोडिंग। दो क्लासेस बनाना, बेस और चाइल्ड, चाइल्ड बेस को इनहेरिट कर लेगा, मेथड नेम रिपीट कर देना, ये ओवरराइडिंग है। कौन सा मेथड कॉल होगा ये डिसाइड किया जाएगा आर्गुमेंट्स के बेस पे, कौन सा मेथड कॉल होगा ये डिसाइड किया जाएगा ऑब्जेक्ट के बेस पे, ठीक है ना। तो ये आपका डिफरेंस था। अब आपने इसका प्रोग्राम भी लिखना था, तो प्रोग्राम के लिए मैंने दोनों प्रोग्राम साइड बाय साइड बना दिए हैं। ओवरलोडिंग करनी थी तो यार ये एक मेरी टेस्ट क्लास है, ये मेरी टेस्ट क्लास है। इस टेस्ट क्लास के अंदर आप देखो दो गेट फंक्शन है, दोनों का नाम सेम है, तो ये ओवरलोडिंग हो गई। लेकिन डिफरेंस है आर्गुमेंट्स का, इसकी ब्रैकेट खाली है, इसकी ब्रैकेट के अंदर इंट ए आर्गुमेंट रखा हुआ है। जब आपने टेस्ट के अंदर ऑब्जेक्ट बनाया और ये गेट फंक्शन कॉल किया, क्योंकि ये ब्रैकेट खाली थी तो ये पहले वाले गेट को कॉल करेगा और आपको आउटपुट आएगी from get one x equal to zero.
और अगर आप दूसरा ऑब्जेक्ट बनाओगे और इस बार आप वैल्यू 11 पास करोगे तो 11 वैल्यू पास करने के लिए 11 वैल्यू ए में यहाँ पे चली जाएगी, तो ये सेकंड मेथड को कॉल करेगा और यहाँ पे आपको आउटपुट में मैसेज आता x equal to eleven. So ये आपका मेथड ओवरलोडिंग था। मेथड ओवरराइडिंग में मैंने क्या किया है, मैंने दो क्लासेस बनाई हैं, एक बेस एक डिराइव्ड। बेस ने क्या किया है, डिराइव्ड को कॉल कर लिया है, इनहेरिट कर लिया है। कैसे किया है, बेस का नाम लिख के, असेस लिख के पब्लिक, और ये टू डॉट्स जिसको कॉलन बोलते हैं इसको लगा के। इसके पास भी गेट फंक्शन है, सेम नाम गेट फंक्शन इसके पास भी है। इसकी डेफिनेशन में हमने लिखा है बेस क्लास गेट मेथड, इसकी कोडिंग के अंदर लिखा है डिराइव्ड क्लास गेट मेथड। जब हम मेन के अंदर आए, मैंने डिराइव्ड का ऑब्जेक्ट बनाया। अगर मैं डी वन डॉट गेट लिखता हूँ तो ऐसे केस में डिराइव्ड का ही गेट चलेगा, तो आपको मैसेज आएगा derived class get method is called, ठीक है ना। अगर आप D one dot base scope get लिखते हो, अगर आप इस गेट को कॉल करना चाहते हो, एम्बिगिटी का रेजोल्यूशन का तरीका है तो बेस क्लास का नाम और स्कोप रेजोल्यूशन दोनों मेंशन कर दो, अब वो बेस क्लास के ही गेट फंक्शन को कॉल करेगा। तो ये ओवरलोडिंग और ये ओवरराइडिंग का डिफरेंस था, ठीक है ना। इसी के साथ हमारा सेकंड क्वेश्चन खत्म हो गया है। Third question, fourth question and fifth question मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। आज की वीडियो यहीं खत्म करते हैं, अगले वीडियो में जल्द ही अपलोड करूंगा। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। See you in the next video. Cheers.